हेलो स्टूडेंट्स, मैं kushal sharma, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल kushal classes। तो देखिए, आज हम 10th class के 4.4 एक्सरसाइज को स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि एक्चुअली नेचर ऑफ रूट्स पर बेस्ड है। तो देखिए, इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, find the nature of the roots of the following quadratic equations if the roots are real, that mean if the real roots exist, बात एक ही है, फाइंड देम। ओके, अगर रियल रूट आते हैं, रियल रूट की पहचान क्या थी भाई, जो डिस्क्रिमिनेंट है, that means कि b square minus four a c वो greater than equal to zero होना चाहिए, है ना। सो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पार्ट, गिवन इक्वेशन क्या है हमारे पास, two x square minus three x plus five is equal to zero. इसको हम वन बोल दें, जरूरत पड़ेगी तो। <clears throat> सो, अब अब इसको कंपेयर कर लें। Compare equation 1 with a x square plus b x plus c is equal to zero. Therefore a किसके इक्वल आ जाएगा, 2 के इक्वल, है ना, और बी किसके इक्वल आएगा, माइनस थ्री, और सी फाइव के इक्वल। अब हम यहाँ पर डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट करने वाले हैं, जो कि किसके इक्वल है, b square minus four a c, है ना। सो देखिए, बी की जगह हम बी की वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर रहे हैं एंड ए और सी की वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट किया, तो ये हमारे पास क्या आ रहा है, 9, और ये कितना बन जाएगा, 40। सो रिजल्ट हमारे पास माइनस में आ रहा है, that means कि it is less than 0। तो हम बोल सकते हैं इसको देखते हुए, therefore the roots of equation are not real. अब वो रियल नहीं है तो अपना जो क्वेश्चन है वो यहीं पर ख़त्म होता है, ठीक है। सेकंड पार्ट ट्राई करते हैं, मे बी वो रियल निकल कर आए। देखिए सेकंड पार्ट फिर से हम वही चीज़ें लिखेंगे भाई, गिवन इक्वेशन क्या है, three x square minus four root three x plus four is equal to zero. Okay, फिर उसको कंपेयरिंग इक्वेशन 1 विद किससे करें, a x square plus b x plus c is equal to zero से, तो ए की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, 3 के, बी की value minus four root three के और सी की वैल्यू 4 के इक्वल, है ना। फिर से हम b square minus four a c find out करते हैं। सो बी के रिप्लेसमेंट में बी की वैल्यू सब्सटीट्यूट करी, देन ए की वैल्यू और सी की वैल्यू।
अब देखिए माइनस का स्क्वायर प्लस हो गया, चार का स्क्वायर सोलह और रूट थ्री का स्क्वायर तीन, है ना, रूट हट जाएगा, तो सोलह तीये अड़तालीस, फिर से चार चौक सोलह, सोलह तीये अड़तालीस, ये तो हमारे पास किसके इक्वल आ गया, जीरो के इक्वल आ गया, है ना। अब जीरो के इक्वल आया दैट मीन्स कि रूट तो रियल हो जाएंगे लेकिन साथ साथ वो इक्वल भी होंगे, है ना। तो हम बोल सकते हैं therefore roots of given equation are real and equal. हालांकि इन्होंने सिर्फ रियल के बारे में पूछा था तो आप सिर्फ इतना भी आंसर कर सकते हैं, इक्वल की इन्होंने पूछी ही नहीं तो हम क्यों भी बताएं, है ना। अब हमें क्या बताना है कि अगर ये रियल थे, देखिए क्या लिखा था, इफ रियल रूट एग्जिस्ट, तो उनको हमें निकालना भी है। तो अब हम यहाँ पर मिडल टर्म स्प्लिट का जो तरीका है वो यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, क्वाड्रेटिक का ही यूज़ करेंगे क्योंकि क्वाड्रेटिक का काफ़ी हद तक काम हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। और वैसे एक बात बताऊं भाई, जो डिस्क्रिमिनेंट होता है, डिस्क्रिमिनेंट को हम डी के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्वाड्रेटिक की हेल्प लेते हैं <clears throat> यूजिंग क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। ओके, क्या है ये formula? X is equal to minus b plus minus root of b square minus four a c whole divided by two a. Okay, अब देखिए इसमें हम b square minus four a c तो ऑलरेडी निकाल चुके हैं, है ना। तो काम हमें दोबारा से इसमें सब्सटीट्यूशन का नहीं करना है, बस यहाँ पर b और नीचे जो a है बस इसकी वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करेंगे, ठीक है। तो क्या क्या है ये, देखिए माइनस बी, बी हमारे पास माइनस फोर रूट थ्री है, प्लस माइनस रूट इसके अंदर क्या आ जाएगा जीरो। अब कहाँ से आया वो बताना चाहिए तो इसको बोल दीजिए कुछ, आप मान लीजिए इसको इक्वेशन वन बोल के आए होंगे, है ना, इसको टू बोल दीजिए। सो यहाँ आ जाएगा फ्रॉम टू और नीचे टू ए, ए कितना है भाई थ्री है, थ्री हमने सब्सटीट्यूट किया। तो देखिए ये माइनस माइनस प्लस हो गया फोर रूट थ्री। अब देखिए प्लस माइनस जीरो का रूट जीरो ही होता है और divided by two into three six, six आ गया। तो अब ये देखिए कई बच्चे अब गड़बड़ क्या करते हैं, यहाँ पे वो सोचते हैं भाई जीरो है लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको एक बार ऐसा लिखा और छोटी मोटी कटिंग करके जो रिजल्ट बचता है उसको लिख के आंसर दे देते हैं। तो ये एक्चुअल में कहीं ना कहीं गलत है। आप खुद सोचिए भाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो इसके रूट्स कितने निकलने चाहिए, दो निकलने चाहिए, और आप यहाँ रिप्रेजेंट क्या कर रहे हो, एक ही रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो वो गलत तरीका। तो आपको क्या करना चाहिए, प्लस के साथ एक बार जीरो अलग, ठीक है, एक सेकेंड दोबारा करते हैं। देखिए प्लस के साथ ज़ीरो अलग एक बार रिप्रेजेंट करें, फिर कोमा लगा के माइनस के साथ एक बार अलग रिप्रेजेंट करें, ठीक है। अब चाहे रिजल्ट सेम बचे लेकिन लिखना तो दो बार पड़ेगा ना भाई, चाहे सेम रूट हो, तो उसको हम लिखकर टू टाइम ही रिप्रेजेंट करेंगे। ऐसा नहीं कि उसको एक बार लिखा और हमारे पास वही आंसर मान लिया जाएगा, लिख के दो बार दिखा दीजिए, ठीक है। हाँ वो सेम हो गया, वो एक दूसरी बात है। तो हमने देखिए रूट्स भी फाइंड आउट कर दिए हैं। इसी तरह से अब हमें इसका थर्ड पार्ट करके दिखाना है। सो थर्ड पार्ट भी अब फटाफट चलिए ट्राई करते हैं। क्या है, two x square minus six x plus three is equal to zero. तो इसको a x square plus b x plus c is equal to zero. मेरा सिक्स और बी एक जैसा लगता है, कई बार मुझे ही कन्फ्यूजन हो जाता है ना। सो ए की वैल्यू किसके इक्वल आ रही है, टू के इक्वल आ रही है। बी की वैल्यू माइनस सिक्स के इक्वल आ रही है। थोड़ा मैं चेंज करने की कोशिश करता हूँ जब ध्यान में आ जाता है, लेकिन जब फ्लो में होता हूँ तो मैं बी की तरह ही लिख देता हूँ। चलिए <clears throat> okay, so b square minus four a c निकालना है। So b minus six square minus four a and c. So ये छत्तीस बन गया और ये चार दूनी आठ, ये चौबीस, तो कितना आ गया भाई बारह। तो ग्रेटर देन जीरो, इस तरह से ज़रूर दिखाएं भाई ग्रेटर देन जीरो है या लेस देन जीरो है। इक्वल टू जीरो पे तो इक्वल अपने आप आ जाना है, है ना। सो अब हम बोल सकते हैं therefore roots of given equation are real. अब रियल है तो हमें निकालना भी है, तो फिर से हम क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक में फिलहाल वो लाइन लिख नहीं रहा, यूजिंग क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या जाएगा, माइनस बी, बी की वैल्यू देखो कितनी है minus six, direct value substitution कर दें। Then b square minus four a c, उसके अंदर वाला जो पोर्शन है वो ऑलरेडी हम निकाल चुके हैं, वो तो रूट बारह के इक्वल है, है ना। और डिवाइडेड बाय टू ए, ए की वैल्यू कितनी है टू ए के, मतलब दो के इक्वल आ गई। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं भाई, बारह जो रूट है उस बारह को हम ऐसा लिख सकते हैं two into two into three, है ना। और तो जो टू टू टाइम आया हुआ है उसको हम रूट से बाहर ले सकते हैं, यानी कि हम ट्वेल्व रूट को टू मल्टीप्लाई रूट थ्री ऐसा लिख सकते हैं, और डिवाइडेड बाय क्या है फोर है। तो एक बार हम प्लस का साइन, या आप डायरेक्टली पहले क्या कर सकते हैं भाई, इन दोनों में से दो कॉमन आ सकता है, दो कॉमन ले लीजिए, क्या बच गया three plus minus root three divided by four, two से फोर कैंसिल करें तो टू। अब हम एक बार प्लस का साइन दिखा देते हैं और एक बार माइनस का साइन। अब इसको और सिंप्लीफाई तो कर नहीं सकते, तो यही हमारे क्या हो जाएंगे, फाइनल रूट्स हो जाएंगे। Therefore the roots of the given equations are these, है ना। सो आई होप आपको जो नेचर ऑफ रूट्स के थ्रू जो दो चीज़ें बताई आपने यहाँ पे, है ना, नेचर भी बता दिया और रूट्स भी फाइंड आउट कर लिया, तो ये जो क्वेश्चन है वो समझ आया होगा। So please click the like button and share the video with your classmate, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe the channel. Thank you.